नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Lalit Kumar Gangele अपने इस चैनल के एक और वीडियो में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे, जैसे कि आप हमेशा से अच्छे रहते हैं। दोस्तों, आज का जो थंबनेल है वो बड़ा स्पेसिफिक है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं कि occipital headache and homeopathy और होम्योपैथिक ट्रीटमेंट। और ये थंबनेल इतना स्पेसिफिक क्यों है? क्योंकि हम occipital headache की इस वीडियो में बात करने वाले हैं। What is occipital headache? The headache या हेड में पेन जो कि ऑक्सीपुट रीजन में, अब जो मेरे आम दर्शक हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं और ऑक्सीपिटल नहीं समझ पा रहे हैं, तो मैं उनकी जानकारी के लिए बता दे रहा हूं कि this is occiput, ये नेप ऑफ the neck, गर्दन के जस्ट पीछे सर का जो पिछला हिस्सा है, इस पिछले हिस्से को हम बोलते हैं ऑक्सीपुट, ठीक है। और यहाँ पे होने वाले दर्द को, इस पेन को हम बोलते हैं occipital headache. अब ये क्या बहुत फ्रिक्वेंटली होता है? जी हाँ साहब, मैं अपनी हेडेक का जो केस है मेरी प्रैक्टिस के अंदर, जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि जो हेडेक के केसेस हैं वो एक बहुत कॉमनली एक डॉक्टर एनकाउंटर करता है during his whole practice. Headache बहुत आमतौर पे लोग लेके आते हैं। और दोस्तों, being a learned and experience practitioner, मैं आपको बता दूं कि हेडेक के जितने भी केसेस होंगे उसके अंदर से लगभग 25% के केसेस के अंदर पेशेंट बड़ा स्पेसिफिकली प्रॉब्लम लेके आता है कि डॉक्टर साहब I am having the headache in my nape of the neck या फिर occipital headache हो रहा है। अब ये आम लोगों के अंदर इसके होने का रवैया क्या है, मतलब ये किस तरह से इसका प्रेजेंटेशन होता है उसके बारे में बात। मोस्ट ऑफ द केसेस के अंदर occipital headache सवेरे सो के उठता है, when the patient is just about to rising from his sleep and raising from the bed, वो जैसे ही बेड से निकलने वाला होता है उसको कुछ आभास हो जाता है, क्योंकि though at that time in the morning उसको प्रैक्टिकल हेडेक नहीं होता है, बट यहाँ पे उसको एक अंडुलेटिंग सेंसेशन सा फील होता है बार बार रह के, उसका बार बार ध्यान जाता है और इससे वो अंदाजा लगा लेता है कि ओहो आज मैं फंस गया, आज ड्यूरिंग द डे मेरे को हेडेक होने वाला है, specially on the back of the head या नेप ऑफ द नेक या फिर ऑक्सीपिटल रीजन। और ये जो इसकी, ये जो इसका मतलब एक प्रकार का जो शक था, ये यकीन में बदल जाता है जैसे जैसे दिन चढ़ना चालू होता है। जी हाँ दोस्तों, जैसे जैसे दिन प्रोग्रेस करता है, जैसे जैसे दिन उगता है कि ये सवेरे सात बजे उठा, सात से लेके आठ नौ दस बजे तक वो पेन बड़ा हल्का रहता है, बहुत हल्का रहता है, और दस ग्यारह बजे के बाद वो परवान पर चढ़ना चालू करता है तो लगभग दो ढाई बजे तक वो अपना पीक पे रहता है, ढाई तीन बजे तक वो इसको बहुत परेशान करता है। During this headache he do not want to do anything, वो सिर्फ शांति से लेटना चाहते हैं, बंद कमरे में लाइट बुझा करके शांति से लेटना चाहते हैं। उनका एक ही कामना है कि भाई अगर कोई मुझे डिस्टर्ब नहीं करे, मतलब इस हेडेक में he can not travel, he can not do any work, he can not be in the movement, he can not talk to anybody, he can not do any task in which there is the indulgence of the brain. मतलब कुल मिलाकर लायक ही नहीं बचा वो बंदा कि वो अब कुछ नहीं कर सकता। तो ढाई तीन बजे तक ये पीक पे जाएगा, उसके बाद ये सबसे ज्यादा परेशान करेगा तीन से लेके चार पांच बजे तक। और दोस्तों तब तक लोगों को अक्सर इसके अंदर उल्टी हो जाती है। But do not intermingle this occipital headache with migraine, it is not not migraine, ये माइग्रेन नहीं है। माइग्रेन की परिभाषा होती है सेमी लेटरल हेडेक, एक तरफ आधा सिर दुखता है। और यहाँ पे हम बिल्कुल उससे मुख्तलिफ और अलग बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं नेप ऑफ द नेक या फिर पीछे बैक ऑफ द हेड पे पेन। तो पांच बजे तक या तो उनको थोड़ी बहुत वॉमिटिंग होंगी, उसके बाद भी ये नहीं रुकेगा दोस्तों। एट दैट टाइम कई लोगों को तो नहीं, मैं बोलूंगा नाइन्टी परसेंट लोगों को पेन किलर खानी पड़ती है, उनमें से बहुत सारों का उससे पेन रिलीव हो जाता है। और जो बहुत ही ज्यादा बदकिस्मत है, जिनके अंदर बहुत सीवियरली इसकी प्रेजेंस होती है, they had to take the injections of the pain killer also. अब इसकी कारण की बात करेंगे। अब being a practitioner and being a experience practitioner since last fifteen years, मैंने कुछ इसके कारण समझने की कोशिश करी। सबसे पहला कि occipital headache नेचुरली बंदे को कब होता है कि जो शौकीन लोग होते हैं नाइट पार्टीज वाले, वो जनरली जब सवेरे सो के उठते हैं तो in the hangover they have sort of feeling of the heaviness in their back of the head. ये फर्स्ट कारण है। दूसरा कारण, आप में से ज्यादातर लोग अगर नहीं जानते हैं तो मैं बता दूं, शायद डॉक्टर्स होंगे वो जानते होंगे कि जो गर्दन की सात वर्टिब्री होती है उसमें से सी वन और टू के बीच की जो नर्व होती है वो नर्व दोस्तों वो इसी एरिया को सप्लाई करती है ऊपर की तरफ, मतलब सी वन और सी टू से भी जो नर्व निकलती है बिल्कुल गर्दन के ऊपरी हिस्से से, उसकी जो सप्लाई होती है वो दोस्तों वो इसी एरिया को करती है। तो कई बार सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस के केसेस के अंदर भी हमको ये occipital headache दिखता है। We see these type of occipital headache very frequently in the indigestion and the cases of the gastric derangement. ये हमारा तीसरा कारण है कि जिन लोगों का पेट खराब होने की टेंडेंसी रहती है, कॉन्स्टिपेशन की टेंडेंसी रहती है दोस्तों, उन लोगों के अंदर occipital headache का मिलना बहुत नॉर्मल है। चौथा कारण, जो लोग लिटरली लिटरेरी वर्क में इंडल्ज होते हैं, जो लोग या तो राइटर्स हैं या फिर वो टीचर्स हैं, वो कहीं पे टीच करते हैं, पढ़ाते हैं, तो ऐसा काम जिसके अंदर दिमाग की पच्ची, मगज पच्ची बहुत कर रहा है वो आदमी, साइंटिस्ट हो गए, तो ये सब लोगों के अंदर बहुत फ्रिक्वेंटली इनके थक जाने के बाद, इनके परेशान होना हो जाने के बाद, मेंटली ड्रेन हो जाने के बाद ये occipital headache देखने को आता है। तो दोस्तों ये मेरी एक्सपीरियंस में मैंने चार पांच कारण निकाल के रखे हैं। छठवां कारण जो हाइपरटेंशन होता है, अगर हाइपरटेंशन के केसेस के अंदर हमको बहुत फ्रिक्वेंटली occipital headache देखने को मिलता है। बट कारण चाहे कुछ भी हो, अगर उस हेडेक का मैनिफेस्टेशन वैसा है जैसा मैंने वीडियो के शुरू में बताया कि आंख खुली तो कुछ हल्का सा गड़बड़ सा लगा, वो जो गड़बड़ है वो वाकई में प्रचंड दर्द में बदल जाती है दिन के उगते साथ ही, और इवनिंग तक बंदे की हालत इतनी खराब हो जाती है कि या तो उसको पेन किलर का पेन किलर की गोली या इंजेक्शन या कुछ को कुछ तो भी उसको इमरजेंसी मैनेजमेंट करना पड़ता है उस पेन का। तो यह था occipital headache का detailed description with the cause and with the signs and symptom. अब आते हैं ट्रीटमेंट पे। अब एलोपैथी कोई टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, कोई ट्रीटमेंट नहीं है, बस वो जो पेन किलर ये खाते हैं ना उस दिन, बस वही एक ट्रीटमेंट है इसके अंदर एलोपैथी में, और इसकी टेंडेंसी को वो नहीं खत्म करेगा, क्योंकि ऐसा देखने में आया लोगों को ये एक बार होता है तो ये पैरोक्सिज्मल हेडेक होता है, मतलब एक दिन होगा तो हफ्ते भर तक लगातार चलेगा। अब बात यह है कि इसको खत्म कैसे करा जाए, क्या इसका जड़ से, क्योंकि ये जो हेडेक है जिन लोगों में होता है इसकी टेंडेंसी उन लोगों के अंदर क्रॉनिकली पाई जाती है कि वो क्रॉनिक पेशेंट होते हैं इसके। वो बताते हैं, बोले सर महीने में तीन चार बार मेरे को यहाँ पे हेडेक होता है और मेरे को दस साल से होता आ रहा है। और यहाँ पे मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, it is not the migraine, ये माइग्रेन से इसका दूर दूर तक लेना नहीं है। तो अब आते हैं सीधे होम्योपैथिक ट्रीटमेंट में। The two most important medicine indicated in the patient of occipital headache are, the first one is the nux vomica 200, जी हाँ नक्स वोमिका 200 पोटेंसी में, and the second medicine is the bryonia 30, जी हाँ ब्रायोनिया 30 पोटेंसी में। इन दोनों दवाओं को आपको सेपरेटली गोलियों में शुगर ग्लोब्यूल्स के फॉर्म में लेना है, चार चार गोली दिन भर में तीन बार कम से कम। कोई भी अगर क्रॉनिक हेडेक के पेशेंट है, क्रॉनिक occipital headache के पेशेंट, उनको इसका सेवन करना है just for the one month आप करिए। और अगर आपको इंप्रूवमेंट्स मिलते हैं, जो कि मैं प्रॉमिस करता हूं कि मेजर पॉपुलेशन जो वीडियो देख के ये दवाएं लेगी, उनको ये दवाएं अपने होम्योपैथिक डॉक्टर की सलाह के बाद लेना है। और अगर आप एज अ डॉक्टर देख रहे हैं तो केयरफुल स्टडी के बाद इन मेडिसिन को आप अपने पेशेंट को दे सकते हैं। और इस बात का मैं वादा करता हूं कि आप लोगों को जो रिजल्ट्स मिलेंगे वो बहुत ही ज्यादा खुश कर देने वाले मिलेंगे। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका समय निकाल करके वीडियो को देखने के लिए। आने वाले इस हफ्ते के इवेंट्स में, कुछ वीडियोस में और हर शनिवार को शाम को साढ़े चार बजे होने वाली लाइव स्ट्रीम में आप सबसे मुलाकात होती है। तब तक के लिए नमस्कार।